Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है कि isolator क्या होता है, कहां पर इसे यूज किया जाता है और इसका क्या काम रहता है। दोस्तों आपने पावर स्टेशन या सबस्टेशन में ऐसा स्विच जरूर देखा होगा। इसी स्विच को दोस्तों isolator कहते हैं। isolator में एक फिक्स्ड कंटैक्ट होता है और दूसरा मूविंग कंटैक्ट होता है। isolator का काम पावर लाइन को डिस्कनेक्ट करने में लिया जाता है। अब क्योंकि ये लाइन या मशीनरी को डिस्कनेक्ट करता है, इसलिए दोस्तों isolator को डिस्कनेक्टर स्विच भी बोला जाता है। isolator को हैंडल से ऑपरेट किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हो, ये इलेक्ट्रिशियन हैंडल की मदद से isolator को ऑपरेट कर रहा है। दोस्तों इसी हैंडल की मदद से isolator को क्लोज या ओपन किया जाता है। वैसे ही इसे मोटर से भी ऑपरेट कर सकते हैं। पावर लाइन को डी एनर्जाइज्ड करने के लिए isolator का यूज किया जाता है। ऐसे ही मान लीजिए अगर आपने सबस्टेशन में ट्रांसफार्मर पर काम करना हो तो आपको पहले isolator को ओपन करके ट्रांसफार्मर को डी एनर्जाइज कर लेना है। उसके बाद ही आपको मेंटेनेंस करनी है ताकि किसी को करंट वगैरह ना लगे। isolator को ऑपरेट तभी किया जाता है जब हमारा सर्किट ब्रेकर ओपन पोजीशन में रहता है, क्योंकि लोड स्विचेस और सर्किट ब्रेकर की तरह isolator में इलेक्ट्रिक आर्क को सप्रेस करने की क्षमता नहीं होती, इसलिए दोस्तों isolator को ऑफलोड डिवाइस भी कहा जाता है। isolator अर्थ स्विच के साथ भी आते हैं और विदाउट अर्थ स्विच भी आते हैं। दोस्तों ये अलग-अलग पावर लाइंस पर उसके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लगाए जाते हैं। हाई वोल्टेज लाइंस जैसे 33 केवी और ऊपर वाली लाइंस जैसे 132 केवी होगी, 400 केवी होगी, वहां पर isolator switch with earth switch लगाया जाता है। लो वोल्टेज लाइन जैसे 11 केवी लाइंस होगी, वहां पर isolator विदाउट अर्थ स्विच लगाया जाता है। दोस्तों कंस्ट्रक्शन फीचर्स और माउंटिंग अरेंजमेंट के हिसाब से कई टाइप के डिस्कनेक्टर्स या आइसोलेटर्स हैं। नंबर वन, सेंटर ब्रेक डिस्कनेक्टर्स। अब दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख भी सकते हो, ये एक सेंटर ब्रेक डिस्कनेक्टर है। इसे सेंटर ब्रेक डिस्कनेक्टर इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो इसका ब्रेकिंग पॉइंट है वो सेंटर से है। अब यहां से दोनों के दोनों मूविंग आर्म्स सेंटर से ओपन हो जाती है और यहीं पर क्लोज हो जाती है। अब क्योंकि ये सेंटर से ब्रेक करता है इसलिए इसे सेंटर ब्रेक डिस्कनेक्टर कहा जाता है। Number two, double break disconnector. अब जैसे आप यहां पर देख सकते हो, जो ये वाला isolator है ये दो जगह से ब्रेक कर रहा है, एक इस एंड से और दूसरा इस एंड से, मतलब ये सप्लाई को डिस्कनेक्ट दो जगह से कर रहा है, इसलिए इसे डबल ब्रेक डिस्कनेक्टर कहा जाता है। नंबर तीन, पेंटोग्राफ डिस्कनेक्टर। अब दोस्तों जैसे कि आपने ट्रेन के ऊपर भी देखा होता है पेंटोग्राफ, इस वाले isolator का यूज भी बिल्कुल वहीं पर किया जाता है जहां पर स्पेस कम हो। अब क्योंकि ये पेंटोग्राफ की शेप की तरह है इसलिए इसे पेंटोग्राफ डिस्कनेक्टर कहा जाता है। ऐसे ही दोस्तों इसके अलावा वर्टिकल ब्रेक डिस्कनेक्टर होता है और नी ब्रेक डिस्कनेक्टर भी होता है। ये डिस्कनेक्टर्स या isolator की अलग अलग types हैं। दोस्तों, इस प्रकार से isolator का यूज किया जाता है और ये इसका काम होता है। I hope दोस्तों आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.